दोस्तों unbox service में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोग को aquarium fish bowl जो होता है, आप अपने घर में लाते हैं और बार बार fish mar jati hai, तो इस video को पूरा देखिएगा। मैं आपको छः टॉपिक बताऊंगा जिसके हेल्प से आप अपने fish को पूरा स्वस्थ और हैप्पीनेस के साथ रख सकेंगे। मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझे कमेंट किया था कि आप fish के बारे में और भी कुछ video बनाइए, इसलिए मैंने इस video को बनाया है। आप देख सकते हैं मेरा fish कितना हेल्थी है, ये कितना एंजॉयमेंट के साथ रहता है। आप इतना हेल्थी आपका भी fish रहेगा, बस आप इस रूल को फॉलो कीजिएगा। और साथ में ही प्लीज़ मेरा channel SUBSCRIBE कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इतना मेहनत करता हूँ फिर भी आप लोग चैनल SUBSCRIBE नहीं करते हैं। प्लीज़ SUBSCRIBE कर लीजिएगा। चलिए अब मैं शुरू करता हूँ। आपको सबसे पहला पॉइंट ध्यान रखना है, आप देख सकते हैं जो ये स्टोन नीचे में है, आपको ये स्टोन भी खरीदना है, क्योंकि इस स्टोन के अंदर जब आप खाना देते हैं तो कुछ खाना कलेक्ट हो जाता है, जो क-, जब आप fish में खाना नहीं देंगे तो उस समय ये fish को काम आता है और fish उसे आराम से खा लेती है। आप इस video में देख सकते हैं किस तरह से fish इंजॉयमेंट के साथ खाना खा रही है। और दूसरा पॉइंट आपको सबसे इम्पोर्टेंट, जो आपको ऑक्सीजन पंप, एयर पंप जो है वो आपको aquarium fish bowl में भी रखना है, क्योंकि इस ऑक्सीजन पंप के कारण ही fish सांस लेती है। क्योंकि जब आप ऑक्सीजन पंप चलाते हैं तो एटमॉस्फेयर का जो होता है ऑक्सीजन, वो पानी के अंदर ऊपर नीचे करने के कारण पानी में भी ऑक्सीजन घुल जाता है। अगर आप लोग दिन में भी पाँच छः बार ऑक्सीजन को आधे आधे घंटे के लिए भी चला लीजिएगा तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको दिन भर नहीं चलाना है, आपको चार से पाँच बार चला देना है पंद्रह बीस मिनट के लिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब मैं आपको खाने के बारे में बता दूं, आप इसका खाना देख सकते हैं, एक कलरफुल खाने आ रहे हैं इसमें, क्योंकि मैंने अभी तक जब भी ये खाना दिया हूँ इस तरह का एक पैकेट में एक खाना आता था, वो कलरफुल खाना होता है। इसमें ग्रीन, रेड, येलो, ऑरेंज चार पांच कलर मिक्स है। आप भी इस तरह का कलरफुल खाना ही खिलाइएगा, क्योंकि इस खाने में मैंने अपने fish को काफ़ी लंबे समय तक रखा है। और आपको मैं दाने के बारे में बता दूं कि आपको पाँच सात दाने देना है gold fish को, पाँच से छः बार। आपको कोई टेंशन नहीं लेना है। आपको पाँच दाने एक gold fish के लिए, यानी दो gold fish को आप दस दाने दीजिएगा और आपको पाँच से छः बार आपको देना है दिन में, क्योंकि आप लोग दो बार तीन बार दीजिएगा तो fish को हेल्थ नहीं मिलेगा, वो बार बार बीमार पड़ जाएगी। इसलिए आप ध्यान दीजिएगा, आपको खाना में कुछ कमी नहीं करना है। आप देख सकते हैं जब भी मैं इसके पास जाता हूं तो ये काफ़ी खुश हो जाता है, ये मुझसे बार बार खाना मांगने लगता है, जबकि मैं इसे पाँच छः बार खाना दिन में देता हूँ। आप लोग भी उस अपने fish को इस जगह पे रखिएगा कि वो हमेशा आपको देख पाए। आप लोग साइड में मत रखिएगा fish को, क्योंकि साइड में रखने से fish काफ़ी सैड रहती हैं, इसलिए आप लोग ये बात को भी ज़रूर ध्यान रखिएगा। आपको फिफ्थ पॉइंट में ध्यान देना है कि जब भी आपको gold fish bowl के अंदर रखना हो तो आपको दो से ज़्यादा gold fish नहीं लाना है, क्योंकि gold fish को काफ़ी स्पेस चाहिए, वह सर्वाइव नहीं कर पाएगी।
कम स्पेस होने के कारण, इसलिए आप लोग दो से ज़्यादा gold fish नहीं परचेज करके लाइएगा। अब मैं आपको लास्ट पॉइंट बता देता हूँ कि जब भी आपको पानी चेंज करना है तो आपको एक gold fish अगर आप रखते हैं तो पंद्रह दिन के अंदर पानी चेंज कर दीजिएगा। अगर आप लोग दो gold fish रखते हैं तो आपको सात से आठ दिन के बाद आप पानी चेंज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप देख सकते हैं ये जो लाइट है, आप लोग भी इस तरह का लाइट लगा सकते हैं। मैं इसके लिए आपके लिए अलग से वीडियो बना दूंगा, बट मेरा आप चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मेरे इस चैनल पे आपको हर तरह का video mil jayega. चलिए इस वीडियो में बस इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर मेरा ये video अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा और mere channel को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.